आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे पूर्णिया में पहली बार स्ट्रॉबेरी की खेती की जा रही है और हांसी बेगमपुर के किसान जितेंद्र कुशवाहा ने परंपरागत खेती से हटकर जैविक विधि से स्ट्रॉबेरी की खेती की है, जिसके बाद उनकी जो तकदीर है पलटी है, उसने दूसरे किसानों के लिए भी प्रेरणा के स्रोत वो बन गए हैं। आपको ये भी बता दें कि जितेंद्र कुशवाहा की उगाई गई स्ट्रॉबेरी का इस्तेमाल बीमारियों के इलाज में भी किया जाता है।
पूर्णिया में स्ट्रॉबेरी की खेती, मामूली खर्च पर लाखों की कमाई। किसान ने जज्बे से बदली तकदीर, दूसरों के लिए बन गया प्रेरणा। तस्वीरें देखकर मुंह में पानी आना लाजमी है। ये रस भरी और स्वादिष्ट स्ट्रॉबेरी किसी पहाड़ी इलाके की नहीं बल्कि बिहार के पूर्णिया में उगाई गई है। जलालगढ़ प्रखंड के हंसी बेगमपुर के किसान जितेंद्र कुशवाहा ने हौसला दिखाया और परंपरागत खेती से हटकर स्ट्रॉबेरी की खेती की। जितेंद्र ने 5 रुपए प्रति पौधे की दर से हिमाचल से 10,000 स्ट्रॉबेरी के पौधे मंगाए। पहले प्रयोग के तौर पर उन्होंने स्ट्रॉबेरी उगाकर देखी। परिणाम अच्छे मिलने पर उन्होंने इसे आगे बढ़ाया और आज जितेंद्र 300 रुपए प्रति किलो के हिसाब से स्ट्रॉबेरी बेचकर मुनाफा कमा रहे हैं।
स्ट्रॉबेरी अमूमन हम पहले भी गमला में लगा करके ट्राई कर चुके हैं। पौधा की उपलब्धता नहीं होने के कारण मैं कई सालों से प्रयासरत था कि मैं स्ट्रॉबेरी की खेती करूं। स्ट्रॉबेरी अपनी मिट्टी के लिए बहुत अच्छा चल रहा है और अभी आप लोग देखे भी हैं कि काफ़ी अच्छा फला हुआ है। इतनी तेज़ धूप में भी पौधा बरकरार है।
दूसरे किसानों के लिए मिसाल बने जितेंद्र की मेहनत से शासन और प्रशासन भी काफी खुश है, जिसके चलते अब वो उन किसानों की मदद करने के लिए कुछ करना चाहते हैं जो जितेंद्र की तरह स्ट्रॉबेरी की खेती के इच्छुक हैं।
स्ट्रॉबेरी का किसान जो किए हैं जलालगढ़ में, वो पहली बार वो लगाए हैं और अच्छा लगा है। और उद्यान के विभाग से उसमें ड्रिप विधि से सिंचाई करने का सिस्टम दिया गया है, जिसमें कि 90% अनुदान है, 10% किसान को अपना शेयर लगाना होता है।
जितेंद्र मामूली लागत से स्ट्रॉबेरी की खेती कर लाखों रुपए कमा रहे हैं। हालांकि पूर्णिया की जलवायु इसके लिए माकूल नहीं है, लेकिन जितेंद्र की मेहनत, समझ और लगन देखकर बाकी किसानों की सोच भी बदल रही है। हो सकता है कि आने वाले वक्त में पूर्णिया स्ट्रॉबेरी के लिए पहचान बन जाए। Manoj Kumar, Zee Media, Purnia.